मैं ऐसा मानता हूं कि ये जो बदली हुई कार्य संस्कृति है, बदली हुई विचार प्रणाली है, और इस सबके पीछे एक हमारे नेता की दृढ़ता है। देखिए, मोदी जी डिगते नहीं है। हमने अक्सर ये देखा कि राजनीति में अपने फैसलों से पलटने वाले बहुत लोग हमने देखे। कई बार प्रेशर में आकर, चाहे वो फिर चुनाव का प्रेशर हो, किसी ग्रुप का प्रेशर हो, इसके अंदर आकर बदलाव करने वाले कई लोग देखे, लेकिन चुनाव की चिंता नहीं, केवल देश की चिंता, देश का विचार करके लिया हुआ निर्णय कभी बदला नहीं जाता। हाँ, उसमें अगर कोई आवश्यक परिवर्तन है, उसको ट्विकिंग करना है तो जरूर किया जाता है, लेकिन किसी के भी दबाव में इस देश के निर्णय बदले नहीं जाते। ये जो कार्य संस्कृति आज इस देश में आई, इस दृढ़ता के कारण, इस अडिगता के कारण आज देश विकास की ओर जा रहा है। और मैं ऐसा मानता हूं कि देश में मोदी जी के नेतृत्व में ये कार्य प्रणाली इस प्रकार से अब नीचे तक पहुंच रही है कि जिसके चलते मेरा विश्वास है कि आने वाले दिनों में ये कार्य संस्कृति एक ऑटो पायलट मोड पर चलेगी और यही कार्य संस्कृति हमारी डिलीवरी सिस्टम की भी कार्य संस्कृति बनेगी, हमारी गवर्नेंस की भी कार्य संस्कृति बनेगी और सदियों सदियों तक इस देश में आने वाले जो भी शासक होंगे उनको भी इसी कार्य संस्कृति के तहत कार्य करना पड़ेगा। मैं ऐसा मानता हूं कि हम किसी व्यक्ति को युग पुरुष कब कहते हैं? जब उस युग के मूल्यों को बदलने का काम वो करते हैं और 21वीं शताब्दी के मूल्यों को बदलने का काम और यहां पर नए मूल्यों को स्थापित करने का काम और पवित्र मूल्यों को स्थापित करने का काम आदरणीय मोदी जी ने किया है और यही 20 वर्षों की उनकी उपलब्धि है।